ओ तो इसलिए गाइस प्रशांत नील ने हिम्मत की शाहरुख खान प्लस राजकुमार हिरानी की मूवी डंकी के साथ भिड़ने की। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका DUNKI VS SALAAR के एक और ज़बरदस्त से एपिसोड में। देखो भाई साहब, काफ़ी सारे लोग इसका अपडेट मांग रहे थे, डंकी का भी सलार का भी, और आपको पता है कि अभी बीच में गाइस कुछ मूवीज़ आई जिसने कह सकते हैं कि इस मामले को थोड़ा ठंडा कर दिया था। डंकी के भी अपडेट नहीं आ रहे थे, सलार के भी नहीं, तो काफ़ी सारे लोग मांग रहे हैं। लेकिन गाइस यहाँ पे अभी एक नया ही खुलासा हुआ है कुछ, जिसके बाद से शाहरुख खान के फैंस और प्रभास के फैंस कह सकते हैं कि दोनों दोस्तों एक्साइटेड हैं। यहाँ पे कुछ लोगों ने दोस्तों मुझे INSTAGRAM में कुछ जानकारी दी, जिसको सुनने के बाद guys I am literally shocked. और ये गाइस कह सकते हैं कि जो फैक्ट है ये प्रशांत नील के फैंस को या फिर प्रभास के फैंस को खुश कर देगा दोस्तों। आखिर क्या वो अपडेट है और क्या हकीकत में दोस्तों Dunki movie Postponed होने वाली है? क्योंकि इस तरीके के भी बहुत सारे गाइस जो फेक न्यूज़ हैं वो फैलाया जा रहा है। तो करेंगे बात, उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. जैसा कि गाइज आप लोगों को पता ही होगा कि जब से ये डिबेट शुरू हुआ है, जब से अनाउंसमेंट हुआ है कि सलार अब सीधा डंकी से भिड़ेगी, डंकी से भिड़ेगी और हिस्ट्री एक बार फिर से रिपीट होगी। आप लोगों को तो ये पता ही होगा ना कि गाइज 2018 में जीरो आई थी, जिसका नाम सुन के गाइज शाहरुख खान मतलब बहुत सारा गाइस कह सकते हैं कि दुख जुड़ा हुआ है उस मूवी से। और उस मूवी के बाद ही शाहरुख खान ने दोस्तों कह सकते हैं कि रुपहले पर्दे से दूरी बना दी थी 3-4 साल के लिए, और जब आए तो क्या खूब आए। तो वो जो मूवी है गाइस कह सकते हैं कि बॉक्स ऑफिस में चली नहीं, हिंदी ऑडियंस ने देखा नहीं, इतना उसने कलेक्शन किया नहीं, और उसी के साथ रिलीज़ हुई थी दोस्तों कौन सी मूवी, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भाई K G F chapter one. K G F chapter one ने दोस्तों कह सकते हैं कि बाहुबली ने दोस्तों नींव रखी और के जी एफ चैप्टर 1 ने हथौड़ा मारा, यानी कि हिंदी ऑडियंस को साउथ मूवी का चस्का कह सकते हैं कि बाहुबली और के जी एफ ने दोस्तों दिलाया। तो यहाँ सबसे बड़ा गाइस सवाल ये है कि क्या फिर से हिस्ट्री रिपीट होगी या फिर यहाँ पे हिस्ट्री में शाहरुख खान करेंगे चेंजिंग। और इसके अलावा दोस्तों ये तो आपको पता ही है, इसके अलावा इतना बड़ा गाइस खुलासा हुआ है जो इस ओर इशारा कर रहा है कि ये बहुत बड़ा चांस है गाइस शाहरुख खान के लिए कि वो अपना वो जो एक बदला है उसको ले सकते हैं। या फिर गाइस अगर यहाँ पे ये सब चीज़ है तो प्रशांत नील के हो जाएंगे बल्ले बल्ले। जैसे कि गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि दोस्तों जो जीरो मूवी है वो रिलीज़ हुई थी 21 दिसंबर 2018 में। केजीएफ चैप्टर वन भी 21 दिसंबर 2018 में रिलीज हुई थी। मारी टू 21 दिसंबर 2018, एक्वामैन 14 दिसंबर 2018। आप लोग बोलोगे कि यार इतनी सारी मूवीज़ का क्या लेना देना, ये सब दिसंबर के महीने में ही रिलीज़ हुई थी और तीन मूवी तो एक ही डेट में। क्या है इसका मतलब दोस्तों? इसका मतलब ये है कि आ, ये जो मूवीज़ हैं गाइज, इसमें आप लोग एक्टर को गौर करो, कौन कौन एक्टर है और कौन कौन डायरेक्टर है। इवन कुछ ना कुछ तो गाइस मैच करेगा। शाहरुख खान जीरो, और इस दिसंबर में Shahrukh Khan as a Dunki, KGF chapter one Prashanth Neel as a director, Salaar दोस्तों Prashanth Neel as a director कब आ रही है एज अ सेम यहाँ पे शाहरुख खान के साथ टक्कर लेने। वहीं गाइस इसके अलावा मारी टू में कौन थे? धनुष। और गाइस पंद्रह तारीख को यानी कि फिफ्टींथ दिसंबर को रिलीज़ हो रही है कैप्टन मिलर यानी कि धनुष की मूवी। ये गाइस तीन चीज़ आप लोग बोलोगे कि ठीक है कोइंसिडेंस होगा, लेकिन गाइस यहाँ पे एक्वामैन 2018 में रिलीज़ हुई थी दिसंबर में ही, और एक्वामैन पार्ट टू भी 2023 के दिसंबर में ही रिलीज़ हो रही है, 20 दिसंबर। तो गाइस ये सब चीज़ें जो हैं ये कह सकते हैं कि यार हिस्ट्री रिपीट हो रही है दोस्तों। ये सभी एक बार फिर से दोस्तों सामने आ चुके हैं इतने सालों बाद। तो गाइज यहाँ पे क्या एक बार फिर से मायूसी हाथ लगेगी शाहरुख खान को? क्या एक बार फिर से दोस्तों हिस, हिस्ट्री रिपीट होगी, या फिर यहाँ पे गाइज शाहरुख खान हिस्ट्री में जाके करेंगे चेंजिंग, यानी कि मतलब यहाँ पे ये जो मूवी है डंकी ये सबको गाइज खा जाएगी। क्या यहाँ पे प्रशांत नील की सलार सब पे भारी होगी या फिर डंकी? प्रशांत नील के फैंस, प्रभास के फैंस का कहना है कि जो 2018 में हुआ था हिस्ट्री एक बार फिर से दोस्तों रिपीट होगी, और शाहरुख खान के फैंस का कहना है कि यहाँ पे शाहरुख खान सबकी बैंड बजा देंगे, क्योंकि गाइस देखो शाहरुख खान का उस वक्त दिन नहीं थे भाई साहब, उनकी मूवीज़ चल ही नहीं रही थी। इवन कुछ अच्छे कंटेंट भी आ रहे थे जैसे कि रईस या फिर फ़ैन मूवी, इनको भी दोस्तों डिसेंट रिस्पॉन्स मिला था बॉक्स ऑफिस में, जबकि हकदार ज़्यादा के थे। दोस्तों अगर हम लोग रईस की बात करें तो रईस मूवी में जो कुछ दिखाया गया है अभी वही चीज़ तो दोस्तों बन रहा है पुष्पा वगैरह। तो कह सकते हैं कि दोस्तों शाहरुख खान के उस वक्त दिन नहीं चल रहे थे, लेकिन अभी दिन ऐसे फिरा कि भाई दो दो हज़ार करोड़ दिया। कहीं ना कहीं गाइज यहाँ पे तीसरी मूवी क्या हज़ार करोड़ कर पाएगी, सबसे बड़ा सवाल ये होगा। लेकिन गाइज ये जो कुछ डार्क ये जो हिस्ट्री है ये गाइज शाहरुख खान के फैंस को भी थोड़ा कह सकते हैं कि दोस्तों झटका देने वाली है। लेकिन हर दिन एक जैसा नहीं होता, जैसे कि मैंने आपको कहा कि वो वक्त और था, अभी का वक्त और है। तो गाइज़ यहाँ पे आ, कुछ यही फैक्ट लोग बाग दिखा रहे हैं कि यार इतना सारा मतलब गाइज सेम सेम कैसा हो रहा है, मतलब कुछ ना कुछ तो दोस्तों बड़ा होगा, दिसंबर में मज़ा आएगा। बाकी इसके अलावा दोस्तों क्या मूवी पोस्टपोन होने वाली है, सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे ये है, क्योंकि देखो भाई यहाँ पे प्रभास के फैंस कह रहे हैं कि शाहरुख खान की मूवी रिलीज़ नहीं होगी। यहाँ पे कुछ होम वाले फिल्म से बातचीत हुई है और अब Dunki आगे बढ़ जाएगी। वहीं गाइस शाहरुख खान के फैंस का भी यही कहना है कि रेड चिलीज़ ने होमबाले फिल्म से बात की और कहीं ना कहीं देखो भाई ये सच्चाई है, प्रभास के फैंस माने या ना माने, सलार का गाइस जो बज़ है जब 28 तारीख को वो आने वाला था, नहीं था भाई, बहुत ज़्यादा गाइस कम था। मतलब हिंदी सर्किट की बात कर रहा हूँ, आपके साउथ में तो बहुत दबा के बज़ है, ओवरसीज़ में भी अच्छी बुकिंग हुई थी, लेकिन हिंदी हिंदी में दोस्तों वो कह सकते हैं ना एक बातचीत नहीं आ पा रही थी, तो वो बज नहीं है जैसा केजीएफ का तो। लेकिन गाइस अभी प्रॉपर बज़ मिल चुका है, यानी कि जिसको नहीं भी पता था सलार आ रही है, जिसको नहीं भी पता था कि केजीएफ से कुछ इसका जुड़ा हुआ हो सकता है, तो गाइज़ वो भी अब मालूम कर चुका है। तो गाइज़ कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि ये एक स्ट्रेटेजी काफ़ी अच्छी स्ट्रेटेजी है। अभी यहाँ से सलार पोस्टपोन होगी या नहीं गाइज़ मुझे नहीं लगता कि होगी, क्योंकि एक बार मूवी को पोस्टपोन किया जाता है तो उसको नुकसान होता है, दूसरी बार जब करेंगे तो डेड हो जाएगा दोस्तों। मुझे लग रहा है कि ये चिपक गई है बाईस तारीख, तो बाईस को ही आएगी। बाकी डंकी गाइज देखो, शाहरुख खान के फैंस का कहना है कि आओ उसी दिन और हिस्ट्री को बदलो, लेकिन गाइज यहाँ पे कुछ समझदार लोग हैं, वो कह रहे हैं कि आपकी मूवी ऑलरेडी दोस्तों कमा कमा चुकी है, तो आप लोग आगे बढ़ो। मेरा कहना है क्लैश हो रहा है, होने दो, कोई बात नहीं। यहाँ पे दोनों ही अलग टाइप की मूवी है, एक में comedy, emotional, even drama, even कुछ गाइस वैल्यू आपको देखने को मिलेंगे, मैसेज देते हैं राजकुमार हिरानी। एक में दोस्तों मास, एक्शन, धमाका, केजीएफ टाइप की कुछ मूवी होगी। क्या कहना है दोस्तों आपका इसमें, बताओ कमेंट में। बाकी तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।